अगर हम बात करेंगे, तो पहला सवाल है, आपके सामनी कह रहा है, कह रहा है कि यह दि कोई ब्यक्ति सीडी पर चड़ता चलकर उतर जाता है, तो किया गया जो मान होगा कारे का, वो हमेशा सुनने होगा, अगले सवाल इतरह बढ़ते हो जो आपके सामनी है कि एक पार्शेक, निवन में से किसके बराबर होता है, एक सवाल बहुत इल्पोर्टेंट है, पार्शेक किसका मातरक है, जितने भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं, वे सभी साथी कमेंट सेक्शन में जाएंगे, कमेंट करके बताएंगे पार्शेक किसका मातरक है, दूसरा, प्रकास व क्या है जितने भी लोग इस वीडियो को देख रहें वो फड़ा फड़ अंधाज में जवाब देंगे सभी लोग जवाब देंगे इस सभी प्रश्णों के अगर दो की बात करें एक पार्सेक बराबर 30,08 गुड़े 10 घाते 16 मेंटर था इस सवाल को उत्तार हो जाएगा एक यूटूब पर मेरे दोरे ने सुल ग्राप सभी एक लाइब चल ला है धना अब अगला क्या है अच्छा वाइस प्रावलम आ रही है ठीक है वेट बताना यह है कि निम्न में से कौन एक अधिस रासी नहीं है प्रश्ण में देखिए अधिस औस अधिस रासी आपने देखा हो को गवर क्या होगा जितना भी प्राक्टिसेट हम आपको लिए ला रहे हैं मॉडल भी पर ला रहे है उसमें से अधिस और सदिस रासी बराबर पुछा जा रहा है तो मतलब इस प्रश्णों को पूरा पूरा पढ़ना है प्रश्ण नम्बर तीन क्या क्या था है ध्यान से प्रश्ण का उठ्टर क्या होगा दी होगा अगला सवाल कहाई है निवन में से किस इस्तिति में वहनी का वेक अधिक्ता होगा 25 दिग्री सेल्सियस सुक्स वायू में 25 डिगरी Celsius आद्र वायू में, 7 डिगरी Celsius सुस्क वायू, 7 डिगरी Celsius आद्र वायू, प्रस्ट नमबर 4 के ज़वा सबको देना होगा, तेहाँ पर होगा, 27 डिगरी Celsius में आद्र वायू जो होगा, उसमें ध्वनी का देख अधिक्तम होगा, यह सबसे ज़्यादा पूछा जाने कीज़ेगा, चीज़ नो लोग भी इस वीडियो को देखने हैं, वीडियो फेस्बूक और यूटूब पर आप सभी के लिए लाइब चला और उमीद करते हैं, जितने भी शाथी में इस वीडियो को देख रहे हैं, तो इस सभी लोग फड़ा फिल अंदाज में सारे प्रश टेसला, अगर आपने इस वस्टू को उक्तर सी बताया है, तो आपका जबाब पूरी तरसे सही है, हम बढ़ रहे हैं ने प्रशन ने सवाल की तरब, यदि किसी वस्तू को पितिवी से चंद्रमा पर ले जाएं, तो उसके द्रब्यमान पर क्या पुझा पड़ेगा, प्रस जी हाँ, अगर आप पर होगा, तो आप परिवर्तित रहेगा, यहाँ पर इस प्रशन का उत्तर क्या होगा, आप परिवर्तित रहेगा, हम आगे बढ़ना के लिए सवाल की तरब जो आपके फिरसा में आता है, जब पानी में नमक मिला जाए, तो उसके क्वाथनांग ये पर क्या प्रभाव पड़ेगा, सबी लोग जवाब दिजेगा, जितने ही लोग इस वीडियों को पढ़ रेए, प्रस्ट नमबर साथ का, उसका क्वाथनांग बढ़ेगा, गनलांग घटेगा, क्वाथनांग दोनों बढ़ेगा, क्वाथनांग जदा गनलांग दोनों बढ़ेगा, प्रस्ट नमबर साथ का जवाब दिजेगा, इन्पोर्टैट सबाल है, इलनगी दूर्गेश को नोच सवाल आपको मिल लाएंगे, और आपने नोच पूरा पड़ा होगा तो, यहाँ पर क्वाथनांग बढ़ेग और गनलांग घटे का रथा, सबाल को उत्त आज ही आप्रोप टेलिग्राम पर दुर्गेश सर्च करके इलर्नी भी दुर्गेश पर जरू जुड़ियेगा ताकि हर क्लास की फीडियाप, नॉटिफिकेस आई लिंक, सब कुछ मिल जाए आपको जो भी तक नहीं जुड़े प्रकास की बात करें, तहाँ पर क्या होगा व्यक्तिकरण होगा, बिरवर्तन होगा परावर्तन होगा, ध्रूण होगा जो प्रकास में होती है, ध्वानी में नहीं होती अगर प्रकास की बात करें, तो व्यक्तिकरण ने दिया था जान डॉल्टन रदर फोर्ड जो से प्राउस्ट केलेंडीस तो सभी लोग जबाद दीजेगा फटाफन अंदाज में प्रश्ण नमबर नौ का जो लोग इस यूटूबर पर लाइब चलना है फेस्बुक पर भी किस अनुप इस्थिरम पात करें किस वेक्या न सभी लोग बताएंगे कि जो सीओ टू है इसमें किस प्रकार का प्रस अंस्करण पाया जाता है यस्पी यस्पीं स्कॉर्ड यस्पी क्यूब इस्की प्यपावरफॉर प्रश्ण मरतास का जवाब दीजिएगा यसपी एस प्रस्ण्य का सई जवाब है अग्ला है के सामने प्रमारू रियक्टर में वीमंदग का कारे करता है भारी जल, ग्रिफाइड, कैंडिमियम बहुत इन बॉटन यह प्रस्ण नहां से परिच्छा हम पूछा जा चुका है प्रमारू रियक्टर में तो हम जानते हैं भारी जल करता है जिसे हम D2O के नाम से जानते हैं यह भी करत जाए ग्रिफाइड भी करता है इसलिए प्रस्टेंगा उत्र क्या होगा डी ए और बी हम अगले प्रश्ण की तरह बढ़ रहे हैं निमने में इसे कौन सी आकसी का और नो तरह भी वेवार करता है सब्सक्राइब कर सकते हैं यहां पर नंबर दिया गया है घर बैठे नोट्स पराइब कर सकते हैं पर सकते हैं यहां पर कौन सी कोशिकांग जंद कोशिकांग में नहीं प्याजाता तारक आए गालजी का रसधानी लाइसोसों परस नमबर जवाब दिजिएगा तुझानी का उतर होगा रसधानी अगर आपने इस परिशने का उत्तर शी बता हैं तो आपके जवाब पूरी त कौन सा एंजाइम वसा को वसी अमलत तथा ग्लिस रोल में परिवर्तित कर देता है बताईएगा एमाइलेज ट्रेपसीन प्रेफसीन लाइपेज जवाब सभी लोग देजएगा जितने फिरों कि वीडियो को देख रहा है फड़ा फड़ा जवाब दीजेगा यह बहुत इंपोर्टेंट सीरीज है और यही प्रस्ण आपके परिछा में पूछे आते हैं यही कटिन प्रस्ण यही साहिल प्रस्ण जो प्रस्ण आपको आते ह अगर आप मिश्पिष्ण का उत्तर डी बताया है तो लाइपेज आपके जबाप पुरी तरह से शए हैं हम आगे बढ़ते हैं शवाल की तरह आप लें अप यहां से सुरू होता है काक्रोच में हिर्दय प्रकोष्ट की संख्या क्या होती है जो काक्रोच होते हैं उनमें हि इसका जीवन काल क्या होता है यह बहुत है यूनिक प्रशन यह बहुत बार आपकी सब पूचा है कई बढ़ पूचा जाता है कि WBC का जीवन काल क्या है यह सब आपकी परिक्षा में पूचा जाता है यहां होगा तीन से प्वांस दिव अगर आपने इस प्रशन का उत्तर भी बताए है तो आपके जवाब सही है अब हमनों बिसे में अगले बिसे की तरफ प्रस्थान करने जाना है तो कि WBC अनुसार बदले के कि आपको लग रहा होगा है पूरा स्रीज जो विग्ञान की तो नहीं नहीं पूरी जीए जिगेगे कई बेक्योंते विग्व्यान के सवाल जाते है कभी समिधान जाता होते कभी भूगल जाता कभी अतिहास जाता होते कभी आदवासता सता अख जिगता पूरी तरसे ऊठीक है े विखंडन 9 लगदी जविन पाद भी घंडान द्वारा अब यहां से इतिहास सुरू हो रहा है इतिहास आगे बढ़ रहा है यहां से हलपा सब्यता किस अस्थल से उन्नत जल प्रबंध विवस्था का साच प्राप्त होता है लोथा दौलावीरा बनावली राके गड़ी बहुत इंपोर्टेंट सीरीज है और थेयरी की सेशन में आपने पढ़ा होगा इसके MC की भी सेशन में आपने पूरा पढ़ा होगा तो कि बिसवार अगर आप जाएंगे इलर्नी बिद दुर्गेश पर पूरा प्लेलिस्ट बना है सभी विश्यों की वहाँ पर भी आप इसके तैरी कर सकते हैं और आयप पर जाएंगे वहाँ पर यह कही जएगा आपको सब कुछ मिल जाएगा हडपा सब्यता कि किस अस्तल को उन फटापट कमेंड बाक्स मेंज़ा पमेंड करके भी हमें भी बताएं और खुद भी अपनी तयारी जारी रखें हैं बताएं पर इसके नोट समंदकर कोई जयनकारी चीत इस नमबर पर कॉले वर्टशब करके आप जयनकारी ले सकते हैं जितने भी लोग इस वीडियो को हमा उत्तर मिमान सार धर्सन के प्रवर्ता कौन थे इसमें देखे जैमिनी, कणाथ, चारवाग, बादरायर, तो समी लोग जवाब दीजेगा प्रशन अंब बारुणीस का यतने भी साथ ही लोग देख रहे हैं, उत्तर मिमान सार के लिए इन्पोर्टेंट है, ये कठी सवालों म यह पर अगर नहीं हम बात करें तो ड़िय। आपक mandar हम पतले सवाल को उत्तर क्या होगार कड़ी हो सवाल आपके लिए फुम्धी ह्तेक ननुन में से इस चलहा जंपत की राज़ानी थहार ही जबात की सबobiर सबस्क्रानीतीन तो जितने भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं विजब आप जरूर देंगे गलत या सही हाट तक किस महाजनपद की राजदानी थी सोला महाजनपद हैं और सोला महाजनपद की मैंने जब ट्रिक पढ़ाई थी जब मैंने प्राशी त्यार के स्रीश पढ़ाई थी जो अभी आपको यूट्यूब पर भी होगा वहाँ पर जाके देखिएगा तो मैंने उस समय एक लाइन क्रेट करके बताया था किसकी किसकी रा जेव गरंथ नहीं है नहीं है पर ध्यान नहीं देंगे तो प्रशनी गलत होजाएगा इसलिए प्रशन को पढ़ना भी सिखिए ताकि कहीं भी कोई वित्रूटी नहों कहीं भी कोई गलती नहों जवाब सभील दीजेगा आचाराक जो आचाराक सूत्र है कल्प सूत्र है और अधाना सतक है ठीक है और भगवती सूत्र है तो आप इस प्रस्टन के एक दम जान लीजेगा कि एक जोगरंथ है जो है अचाराक सूत्र है कल्प सूत्र है और अधाना सतक है लेकिन भगवती सू यहां पर नहीं है इसलिए इस्परस्ट्न का होगा केवल तीन होगा के वाल तीन ओदार सथ ठीक है यह एक जागरंथ नहीं है अगला है तो गलग नामा कि रचना किषने किया था अगला है तो गलग नामा कि रचना किषने की प्रस्टमबर तेज के देवा सभी को बताना है अबुल फजल यादिन बर्नी अबास खासरवानी अमिर खुष्रो आपने देखा होगा जहां पर मद्यगाद तियास खतार हुआ है नोट्स देवा पर सभी परमुग रचना और उ प्रस्टमबर तो आपके जवाब पूरी तरह से शाहिए उनके जवाब पूरी तरह से सही है तो गलग नामा कि रचना अमीर खुष्रो ने की है ठेक है आगे बढ़ रहे हैं अगले प्रस्टमबर नी से बहुत सवाल पूछा आता है जियादिम बर्नी अबुल फजल सवाल खुब ज़्याद आते हैं यह भी आपको नोट से मिल लेगा अगला है दिल्ली सातना के किस सासक को गुलाम का गुलाम का गुलाम का जाता है अच्छा गुलाम वंस किसे कहा जाता है अच्छा गुलाम वंस कितने लोगों ने पढ़ा है गुलाम वंस को कितने लोगों ने प दिल्ली जबन किस साथ को गुलाम का गुलाम खाजा तो बहुत ही यूनिक शवाल है कुट्वपुद्धी नेवक, इल्टत्मिष, बलबर्ण अगर कुट्वपुद्धी नेवक की बात कीजाए तो यह इसका थोड़ा सा छोड़ा सा सासन काम था ठीक है तो यहाँ पर खुत्वपुद्धी नेवक गुलाम था और फिर गुलाम का भी गुलाम को थे इल्टत्मिष था इसलिए यहाँ पर शवाल को उत्तर क्या होगा आपको पता है दिल्ली सल्तरत में किस सासक ने सबसे पहले दिल्ली गोड़ा घरी बनाया था जितने लोग लाई देखने सभी लोग जवाब देंगे किस सासक ने दिल्ली को राजधानी पलिवत बनाया था रट लीजेगा याद कलीजेगा तो एल्टुक्त मिश नहीं बनाया था ये बहुत इंपोर्टेंट है आप सभी के लिए जितने लोग हमारे साथ पढ़नाई सेशन को हमोर आगे बढ़ना है आपके साथ अगला है डार उल्ल सफा के स्थापना किसने की थी बहुत इंपोर्ट अगला है फार्सी यात्री अब्दुल रज्जा किसके साथनकाल में बिजय नगर की यात्रा की थी अब्दुल रज्जाग से सवाल पूछा जाता है देवराय प्रथम देवराय दुति किसन देवराय वेंगर दुति तो प्रशन नुमर 26 बहुत इंपोर्टन है तो जिक्र नहीं होता आपको जैसे अगर आपने प्रणावत अपको लगेगा है यह तो इस प्रशन में मैनस वर्किंग नहीं होगी तो ऐसे प्रशन में थोड़ा सा मैनत करके कर पाले जाए मैनस होती है तोड़ी सी दिक्कत होती है यहाँ पर क्या होगा देवराय दूति है ठीक है यहाँ पर इस प्रशने का उत्तर क्या होगा आपको बी होगा अब हम बढ़ रहे हैं अगले समाल की तरफ अब यहाँ पर नोट्स समंधी जो भी जैनकर इस नंबर पर वर्क्षप करके घर बैटे जनकर ले सकते हैं सभी जोनपूर से चलती है पीशे अच्के लेक पाल के सुपाटेट के बेश पीशे इस पर अलावा भी जो नोट्स है वो भी आपको आसानी से घर बैठे मिल सकते ब्यार सच्चक बढ़ती हुआ वीडियो रीग जया हुआ सब के लोट्स आप सिवार जी ने किस वर्ष चत्रपती को बारी धारन की ते 17 सा जवाब दीजेगा 1674 एकदम यूनिक सवाल है इंपोर्टेंट सवाल है यहां से प्रश्न पूछा जाता है अगला किस पुर्तगाली गौर्णर ने कोचिन की जगा गोवा को पुर्तगाली के रहतानी बना परिष्ण के लिए त्यार करना है कोई सब्सक्राइब पूछा जाए यह कहा नहीं सकता वस आपको हम सब को अपनी तयारी पर फोकस करना गोवने तयारी मजबूत करनेंगे गलत होगा लेकिन दोबारा अगर प्रश्ण अगर तो गलत नहीं होगा ना अपसे यहां प्रिश सब्सक्राइब पूरी तरह सब्सक्राइब होगा और आपको तयार भी होगा अगला है अंग्रेजियों फ्रांसिसों की बीश पेरिस की संदी कम होई थी वह कम होई थी सब्सक्राइब होगा अगला है किस राजवन्स ने बैसर धर्म को सरचर प्रदान किया सभी साथिस प्रिशने का जवाब देंगे जितने भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं मौल एवन्स पुसार वन्स गुप्त वन्स सिसुनाग वन्स तीस का जवाब सभी साथी देंगे जवाब देजिए फटा पर कमने करें जी आइस प्राश्ने का सहीवत्तर होगा आपका सी गुप्त वन्स वैसर धर्म को सरचर किसने दिया थे गुप्त वन्स ने सन्यासियां दोल समझित कौंस एकनेता नहीं था नहीं था उलत घ्रांज दिखेंगे बदर ये फटा पर के मंद गरें भावानी पाठक देवी चौधरानी संकर सिंग मंजर्सा एक्तिस अज़ाब दीजेगा सब देखेंगे भावानी पाठक थे देवी चौधरानी मंजर्सा संकर सिंग नहीं थे कि अगला है किस भारती राजी की सीमा मियामार से नहीं लगती हमने आपको अभियाविस के शुरूर आपका भुगोह रहा ह। भारत का भूगन का पहला शावाल आगया, अब आप तुलंग दिमाग ले आईए, किस की सीमा नहीं लगती, मियामार की सीमा कितरे राज्यों को छोती है, एक दम याद कर लेजिए, पूरा आपको याद हो जाएगा, अगर हम इसको कुछ इस तरह से अगर हम देखें, अगर मन्चित्राप के दिमाग में थोड़ा सा वीगर फीड होगा, 22 से जबाब दीजेगा, जितने भी लोग हमारे साथ पढ़ रहे हैं, देखें, त्रिपुराग की यहाँ पर है, इसलिए त्रिपुराग सीमा नहीं लगती, अगर मन्चित्राप के लगती है, नागर लेट के लगती है, मिजोरम के लगती है, और यहाँ पर मड़ीपूर के लगती है, चार राज्यों के सीमा लगती है, कितने राज्यों की चार राज्यों के सीमा लगती है, चार राज्यों भी आपके सामने आगए, अमीद करता है अब यहाँ पर किसी का गलत नहीं हो गया, हम बढ़ते हैं फिर से नहीं सावाल की तरफ, गाडवी नाश्टीन परवस सिखर किस परवस रड़ी में इस्तित है जो गाडवी नाश्टीन है इसे केटू के नाम से जाओता है लड़ाख में, जासकर में, काराकोरम, क्यालास सभी साथी जवाब देंगे, जेतने भी साथी हमारे साथ पढ़ रहे हैं फड़ा-फड़नाग में जवाब देंगे, सभी लोग, फड़ा-फड़ने करके लड़ाख, जासकर, काराकोरम, क्यालास तैटिस जवास भी लोग देज़ेगा जी हाँ, काराकोरम स्रड़ी में इसकी उचाहे कितनी, 8611 मीटर दुनिया के दूसरी सबसे उची चोटी है तवाकिस नदी की सहायक नदी है महा नदी, चंबल, टापती, नर्वदा एक चाहर बनावा नोट्स में, वो आपके काम आ जाएगा नर्वदा इस प्रश्ने का सही जवाब है, C ठीक है, हम बढ़ना एक लिए सवाल के तरह उत्तरपूर्वी मांसून से सबसे अधिक वर्षा किस राज में होती है पस्चिम बंगाल, मेघाले, अर्सम, तमिलेडू 35 का देवाब समिलुक दीजेगा उत्तरपूर्वी मांसून, यूं कह सकते हैं लौटे मांसून लौटे, तो जो लौटे मांसून होता है न, इसके बारे मैं थोड़ा साब को बताना चाहूंगा जितने भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं, वैस अभी थोड़ा से ध्यान देदेंगे न, तो आपका जो कॉंसेप्ट है न, वो पूरी तरह से किलियर हो जाएगा ठीक है, ठकराने के बाद एक तो ऊपर चली आती है, परवती राज में जम्मु कसमीर हो गया? यहां पर हिमानचल परदेश हो गया, उत्तराखन का पशिमेचत्र, यहां पर क्या होगा? हिमपा रत करती है लेकिन भारत में जम मैदानी छत्रों के बढ़ती हैं उस समय सितलहरी काग आज़ता है इसे पच्छुवा विछोप कहते है प्रहेस का जन मज़न हम बात करें तो इसे पच्छुवा विछोप कहते है लौड़ता माउसून कहते है यह 14 जनुवरी से 14 अप्रेल उसमें क्यों तो बोधाबादी होती बाजल कर अरता यह 3-4 जिन तक बुधाबादी होती रहती है अभी अपने देखा और आक sido जनुवरी से जनुवरी से अपरीशल्टम में होता है इतव जनुवरी से अप्रेल में बीची होता है यह उन राज्चों मैं वर्सा करती कहां कहा अब देखें, यहां पर पंजाब है, दिल्ली है, कुछ हिस्सा थोड़ा हर्याड़ा होते हुए, पश्मी उत्तरवजी तक वर्सा करते हैं, इसके बाद क्या होता है, यहां पर वर्सा करने के बाद इसके पानी खत्म होजाते हैं, फिर यहां पर क्या करते हैं, फिर यहां पर वर्शा करता है। फिर लाटते मालसून से घरनाल में वर्शा होती है। दूसरी बाद जाने जआ दीजेगा ये कभी-कभी राजस्थान पहुंच जाता है जब राजस्थान में जाता है इसे महावट कहते हैं, तब उससे क्या कहते हैं मावट कहते हैं इसे तब का कहते हैं मावट उस समय रभी की फसल के लिए बड़ी जो समय क्यों होती है गर्मी पढ़ती है गर्मी शुरू होने वाली होती है तो समय रभी की फसल के लिए बहुत फादे मन होती है ठीक है तो मावट लेकिन जब यह रभी फसल पर जाने के अप्रेल में वर्षात होती है कभी-कभी मार्च में होती है बूदा बादी होती है तिन्चा दिन तर्फूब गुदा वादी बातल गर जिंगे खूब मौसम पूरा काला हो जाएगा लेका यह तो गर्मी में कांच बरसात आ गया उसके बाद जब यहां पी हिंपात होता है उ उत्तर पूरी मांसूल और यह वास्तों में लौता में मांसूल से होता है कॉंसर्ट के लिए उपको कमेंट करें बताई हम आगे चले यहां तक जितने भी लोग इस वीडियो को देख रहें थे अगला है आपके सामने मेंटूर पर्योजना मेंटूर जो पर्योजना है किस अगला है ताटी पाका तेल परिशोधन साला किस राज में है असम आंद्रपदेश उडिशा गुजराः सभी साधी जवाब देंगे जितने भी लोग इस वीडिव देख रहा है ताटी पाका तेल परिशोधन साला किस राज में है सबी लोग फॉनवर के मेंटाइए जितने भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं सबी जवाब दीजेगा यहां पर इशक्रिणे का उत्तर होगा अंद्र पंदेश में है बह प्रश्न को ध्यान से पढ़िएगा अगला है भारत का सबसे बड़ा भारत का सबसे बड़ा जयो मंदल आरेची छेत्र है सुंदरवन, मनारी खाड़ी, कचकारण, कोल्ड डिजड प्रश्न नमबर 49 जवाब सबी लोग देंगे जी है इस प्रश्न का उत्तर होगा कचकारण अगर आपने इस प्रश्न का उत्तर सी बताया है कचकारण तो बहुत इनवर्टन है कचकारण किस राजम है? कमेंट करके बताईएगा कचकारण भारत के किस राजम है? कमेंट करके जवाब जरूर दीजेगा भारतिस समिधाल है समिधाल सुरो हो गया संसोधन की सक्ती प्रकेरिया का पड़ा किस अनुछेद में है? और किस देश से लिया गया है? किस देश से लिया गया है? किस देश से लिया गया है? संसोधन की प्रकेरिया है? किस देश की समिधान से लिया गया है? 368 अगला है किसी राज में राश्पती साथन गोष्णा को मंजूरी देने वाला प्रस्तार संसाथ के दोनु सथनों दौरा निम में से किस बहुमत दौरा पारित क्या जाता साथारा प्रोमथ पूर बहुमत बिशेष प्रभाववी अगला राश्पती शाशन या तह zijn 356 यह साधारा जवारां जिटने थी लोग देख बैए आलिस का जबाब सभी साती सभी मित्र देंगे जितरे लोग को पढ़ रहा है जो लोगसाथ अस्थ मंत्री नहीं बन सकता है लेकिन रखना है अगर कोई सदन का सदस नहीं है तब भी मंत्री बन सकता है तब बन सकता है चाहिक जोनी सब्सक्राइब करना निमार है यह मैंने पढ़ाया है नोट्स में भी आपको मिल जाएगा यह वालों के जवाब यहां पर सही है ठीक है जो गलत है वह हमारा सही है यह आपके नोट्स समधी जानकारी आप सभी नोट्स घर बेटे प्राप्त कर सकते हैं चाहिए इसकी स्किन्स लीजिए एक बार यहां पर ध्यान देने योग्य बाते कह रहा है कि निर्वार्चें भारतिय समिधान के भाग पंद्र में है आपात उबन अठार में है समिधान संसोधन भाग एक इसमें गलत है असुच जाती शेतर दश में है तो यहां पर इस प्रष्ण का उत्तर होगा तब वह आपका सी होगा यह हमने पढ़ाया है और विधिवत रूप से मोट्स बनवाया है इला निवित दुरगेश के मोट्स में एक दम पूरा-पूरा मिल जाए सारी प्रष्ण नियंत्रक्यों महालेखा परिक्षक कैग अपनी लेखा परिक्षन रिपोर्ड निम्न में स किसे स्रॉंपता है चर्वालिस का जवाब सभी साती मितर देंगे लोग लेखा समिति को संसप को राष्टपती को लोग सबाद ध्यच को जितने भी सातीज वीडियो को देख रहे हैं यो सभी लोग फटापर क्यमन करेंगे बताई फटापर क्यमन करें प्रस नमबर 44 यह भारतिय समिधान के किस अनुशेद में है कैए प्रस न आपनी पढ़ा होगा जवाब दीजे फटापर क्यमन करें करें कचकारण गुजरात राज में सही जवाब राष्टपती स्पष्ण का सही जवाब अगर आपने इस पश्ण का उत्तरशी जवाब दिया है तो आपके जवाब पुरी तरह से सही है पंचायतों को समय ध्हानिक अधार परदां करने की सिपारी सब्सक्राइब किसी किसे ने किया था किसे दिया स्था इस्तरी ब्यूंत इस्तरी जवर्था कई थी इस प्रश्न को उत्तर सी होगा इन्हों ने यह कहें जनक हैं यह जनक हैं प्रथम बार इनके समय बात कर देगा समय धानिक अगर समय धानिक की बात कर देगा समय धानिक दर्जा किसी पारिस लच्छमी मल्द सिंग्मी समित ने किया था ठीक इस ने किया थे लच्छमी मल्द सिंग्मी समिती यह बहुत इन्पॉर्टेंट है आप चाहें तो इसकी इसकी इन्सोर अपने पास रख लें लच् अगला है ग्राम पंचायत के बैठक का वजन किया जाना निवार है दो माह से कम सक्वाइब प्रते माह तीन माह में कम सक्वाइब दीजेगा जितने फी लोग इस वीडियो पर देख रहे ग्राम पंचायत की बात कर यह भी नोट्स में होगा यह सब अपको नोट्स में मिल जाएगा दो माह से कम में एक कम से कम एबब एस प्रते का सही जिवाब होगा और यहां पर यह क्या होगा यह संसद के लिए होगा विधान मंडल के लिए होगा ठीक जो चमा से ज्यादा शमय समय चमा से ज्यादा गञतर ना हो ग्राम पंचायत की बैटा के तो लिकितनी गणपूर्ती को अब नहीं है अन्थ पर संसत के लिए बंद बाइडल के लिए वनवाइड एड़ल लेकिन फटायत टेल लेकिनी कमेंट क्रेंगा बताईएगा संसत के लिए गड़ा 10 है विधान मंडल के लिए गड़ा हम बात करें बताईएगा संसत के लिए गड़ा पूर्थी कोरं कितनी है ए सदस्यों की कुल संख्या की आधी मतलब इस प्रशने का उत्तर क्या हो जाया अगर आपने इस प्रशने का उत्तर ए जबाब दिया तो आपको उत्तर कोई द्रशेश रही है अगला वैश्वी बिद्ती अंताराष्टी मुद्रः को ईसे आऑफ कि में इसका मुक्याले कहा स mercy को में करके जबाब जबादेज़ें अगला वैं ग्रेथ डिवाइड रिंड किस देश में ये भोगोल का सवाल है विवगोल का सवाल है गरीडिव इं ongoing चीबादेंट है पारいつ टलिया में है ये कोर कोरल रीफ है आपके ठीक है ग्रेट डेवाइडिंग रिंज आस्टेलिया में है यह आज का पचासवा और अंतिम शवाल हम कह सकते हैं निम रीगा निम इसे किस देश की राधानी है सबी लोग जबाब दीजेगा जितने इस साथ इस वीडियो को देख रहे हैं वो लोग टेल पर जैर जरू करिएगा नोट सम्दित कोई भी जानकारे चीथ इस नमबर पर कॉले वाटशेप करके आप सभी लोग जानकारी ले सकते चितने भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं नोट समदी जानकारी ले सकते अगर आप शायता है कि आप भी वाटशेप ग्रूप मे वाट्सेप पर मिल जाएगी, वाट्सेप पर आप अपना नाम और जिला लिख के मैसेज कर दें, ठीक है, इला नीवी द्रगेस्क आयप आप प्लेइश्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं, जहां पर सभी क्लास नोट्स आपको एक ही जेगा मिल जाएगा, यह आज का आखरी प् कोई शवाल हो, तो कमेंट बॉक्स में जाएगा, जरूर बताएगा, उमीद करते हैं, यहां सारा टॉपिक, सारा कॉंसेट्ट क्लियर हो गया, वीडियो को शेयर करिएगा, चनल पर नए हैं, तो सस्क्राइब करके बेल ऐकन दमाना ना भूलेगा, यह कि अभी की बार, एक सी ठावाल.